तो गाइस, वेलकम तो थिंक इजी, काफे दिनों बाद हम लोग मिल रहे हैं, तो ये वीडियो खास कर जो मैं उन्हें बनाई है, ये आप लोगों के लिए इसलिए बनाई है कि अभी 23 से SSC Junior Engineer 2018 का पेपर स्टार्ट होने वाले हैं, तो मेरे जो दोस्त सब के मेरे पास messages, calls आ र तो उसी के लिए बारे में मेने वीडियो बनाई है कि आपको अब क्या focus करना है, किस चीज़ पर किस नहीं करना है, और बेसिक किस चीजों में लोगों को ज़्यादा difficulties होती है, पेपर के time में, तो उन चीजों पर आपको क्या गलती नहीं करनी है, तो ये वीडियो पूरा द देखेगा वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा वीडियो को लाइक कर दीजेगा और जादा जादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजेगा तो चलिए हम सबसे पहले बात करते हैं यहां पर कि अपने को सबसे पहला जो पार्ट आता है व कुछ questions जो कुछ topic में से कम जादा हो सकते हैं तो उसके related आपके है जो previous year के paper है वो most important है सबसे पहले चीज़ आप कुछ करिए ना करिए SSC के 2013 से लेके 2017 तक के जितने भी paper है सबको लगा डालिए एक एक question को numerical basis जो question समझ में नहीं आ रहा है numerical का जैसे survey में काई question है जिसमें ठीट दे रखा है आप से direct value पूछ लेगा तो उन questions की जो answer है वो आप जरूर याद कर लीजिए क्योंकि वह question सीधा कर सीधा पूछा जाता है बात की जाए non-technical general intelligence and reasoning section का तो 35-40 question बहुत easy आते हैं चे से साथ question वो moderate रहते हैं और जो 2-3 question होता है वो difficult रहते हैं तो आपको क्या करना है इसमें attempt आपको 35-40 के बीच में करना है सही सही आपको गलत नहीं करना है क्योंकि जितना कम गलत करोगे उतना जादा आपको normalization में फाइदा होगा बात की जाए coding recording तो 6 question पूछे गए थे तीन पर जितने maximum question लगा सको वो लगाईए test दीजिए और अगर आपको थोड़ा बहुत इनके बारे में आता है तो आप कोशिश कीजिए का कि यह गलत ना हो और time management सबसे ज्यादा important रहता है इस चीज़ में तो आप time management जरूर कीजिएगा coding decoding के 6 question, number and alphabetical series के 12 question, inequality से 1 question तो आप inequality जिसको नहीं आता हो छोड़ सकता है analogy से 2 question, odd one out के 10 question, symbolism के 3 question, statement conclusion से कोई question नहीं आया था इस बार 2 से 3 question बनने की probability है तो आप उसको जरूर देख लीजिएगा बात की जाए dice के 1 question, direction के 3 question, sitting arrangement के 1 question, non-verbal में paper folding mirror and cutting के 5 question, main diagram का 1 question, blood relation के 2, matrix का 1, mathematical calculation 2, total 50 question तो on an average जो देखा जा रहा है पिछले सालों में जो इसमें बच्चों का score रहा है 35 से 40 was a good score little bit and जो को और अच्छा score करना है इसमें आपन जादे score कर सकते हैं इसमें है time taken problems होती है तो उनको आप अपने हिसाब से tackle कीजेगा कि first जो हो रहे हैं उनको करके last के लिए जो time taken problem है उनको last के छोड़ दीजेगा अगर time में ले तो उनको attempt कीजेगा वरना जो आ रहा है वो पहले attempt कीजेगा इसके बाद बात की जाए जन्रल अवेर्नेश की जन्रल अवेर्नेश में साइन्स के 17 questions तो आप साइंस में मैनली कोश्टन्स आ रहे हैं यह कोश्टन्स आएंगे वो पूछे जाता है हमारे जन्रली रिलेटेड बायलोजी में जो पूछे जाते हैं वो अपने सब्सक्राइब के बारे में पूछे जाते हैं इस्ट्री की बात की जाए तो बस इस्ट्री पॉलिटिक्स और जोग्रॉफिय के लिए आपको कुछ नहीं करना है जो प्रीवियस येर में जितने भी कोशिन आए उनको उठाइए उनको पढ़िए मैक्सिमुम आके पास से छे क को इतना जादा फोकस नहीं रहता आप नॉर्मली अगर पेपर पड़ते हो तो आप ये कॉशन कर सकते हैं बात की जाए करेंट अफेर की तो तीन महीने का करेंट अफेर ये हम बार बार बोल रहे हैं पिछले तीन महीने का करेंट अफेर जो की बात की जाए अगत्स से पहल सबसे पहले आपको जो खतम करना है वह प्रीवियस एर कॉश्चन्स में बार बार बोल रहा हूं प्रीवियस एर पेपर टू थाउजन सेवंटीन जितने भी हैं सब लगा डालिये एक भी मत छोड़िएगा अब बात करते हम टेक्निकल की टेक्निकल के उपर अगर आपना इसमेंट वाला चैप्टर एंड बात की जाए तो सीमेंट वाला चैप्टर इन दौनों को ढंग से कर लीजएगा नुमेरिकल जो पुराने आ रहे हैं वह आप देख लीजिएगा नमर और बीकन सब के बारे में वह वह कॉस्चन्स ही रिपीट होंगे बात की जाए अपना इसका वेटेज 5-7 मार्स है इस बार डिपेंड करता है एस्टीमेशन कोस्टिंग थोड़ा जादा आने का क्यूंकि जो प्रोजेक्ट है वह एस्टीमेशन से जादा रहे हैं डिपार्टमेंट में तो इसलिए एस्टीमेशन कोस्टिंग पर थोड़ा ध्यान दीजेगा जो प्रीवियस एर के कॉशन उनको लगाईएगा उसके बाद आप गुपता का लगा सकते हैं या आपको जहां से भी नोट्स मिले वो आप लगा सकते हैं कुछ जो प्रीवियस एर कॉशन जिनके पास नहीं है उनके लिए मैंने लिंक मैं अभी अपने वीडियो के प्रीवियस एर कॉशन और कोई भी सब्जेट जिसके आपको पास नोट्स नहीं है आपको नहीं मिल रहे हैं तो आप हमें कमेंट करके बताइए हम आपको उसका लिंक देंगे उन नोट्स के लिए ठीक है आगे बाद की जाए अपना सर्वेइंग का साथ से 10 मार्व रह रहा है पिछली यर में लेकिन इस बार सर्वेइंग का जो वेटेज रहेगा वो पंदरा नमर तक जाएगा इसलिए सर्वेइंग को अच्छे से तयार कीजेगा इसमें जो फर्स चैप्टर है उससे ज्यादा कॉशन पूचे जाते हैं थ से आप जो मॉक टेस्ट दे रहे हैं उनमें आप विदाउट कैल्कुलेटर सॉल करने की कोशिश कीजिएगा आगे बात की जाते हैं सबसे मुकोर जो है अपना सेलेक्शन का वह आपका है स्वाइल मेकैनिक्स 10 से 14 मार्क्स की और मेंस में भी सबसे जादा वेटेज रखता ह देन बात की जाए कॉंपैक्शन वाला चैप्टर भी इंपोर्टेंट यह सम निकालना वह भी बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट देन बात की जाए साइज की सेडिमेंटेशन इवाज अलसा गुड टॉपिक फॉर स्वाइल मेकैनिक्स देन इंडेक्स प्रपर्टी और को आ इन मैंने नहीं पड़ाया तो वह प्रीवेस यह कॉशन सिर्फ लगा के जा सकते हैं इनके काफी कॉशन इन में से मैच कर जाएंगे आपको तो ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी एफम जादा नहीं पूछी जाती पूछा जाएगा तो वाटर रिक्वार्मेंट आफ अपना याद कर दीजिगा शूपर एलिवेशन के वेल्यों फ्रिक्शन के वेल्यों लेटर फ्रिक्शन लॉंगिट्विट्वन फ्रिक्शन बात की जाए ऐसस्टी ओस्डी आईस्डी देन बात की जाए अपना जो डिफरेंट लेवल ऑफ ग्रेड्स होता हैं सब्मिट कर लेट से वेली खर्व कॉमसा कॉन सा कर टांजिशने क्रमकां संसरता कर दिज्यार सा हले में आथ कल लीजेगा दैन बात की जा ट्रैफिक लेन कैपसिट ट्रैफिक वॉल्यूम दिइफरेंट्स मैंघंट ऐस्ट्रैफिक और मिंध दिफरेंटrant द्यन कन से इनमें से फ्लेक् ट्रेफिक सिंग्नल के बारे में बेब्सटर में फॉर्मूला इन सब पर छोटे-चोटे चुटे कौशन पूछे जा सकते हैं में बात की जा इंवायरमेंटल इंजीनियरिंग के ज्यादा कास बड़े कौशन नहीं आते हैं आपको कुर्ण जैसे फिरस्ट अपना जो स्पेंडेड मैटीरियल होने चाहिए कितना क्लोराइड फ्लोराइड इन सबको जरूर याद करके जाएगा इस्ट्रक्चर इसकी बात की जाए तो पूरा टॉस सो मिलाके पूरा दस नम्मर का पूछा जाता है प्रीम है तो आप जरूर प्लेनर नॉन प्लेनर इस्ट्रक्चर के लिए आप कुछ नहीं है ज्यादा से ज्यादा आपके पास जो गुपते एंड गुपता है उसके कोश्चन लगाईए बात की जाए आर सी सी की तो आर सी सी में आप सारे कोडल प्रोवीजन जरूर याद कर लीजेगा आर सी सी वास्ट इमोस्ट इंपोर्टेंट सबजेक और आएस कोड से नहीं पूचा तो थोड़ा ट्रिकी कोशिन आएगा तो आर सी सी को थोड़ा उसी साफ से तयार कीजिएगा इसके भी सबसे पहले प्रीविएस एर कोश्चन लगाईए उसके बाद आप खुद कोश्चन मनाई आर सी में किस टाइप के कोश्चन पूछ सकत लीजे ग्रेडर जरूर पढ़ लीजेगा और कनेक्शन को अच्छे से याद कर लीजेगा तो यह कुछ टॉपिक्स है और यह कुछ पॉइंट्स थे जो मैं आपको बताना चाहता था पेपर से पहले सबसे जो इंपोर्टेंट चीज है प्रीविएस येर पेपर है मैं बार जाधा सही करें ज्यादा अटेंट की जगें आप अक्यूरेसी मैटर करती है अपके ज़्यादा रहेगी उतना अच्छा रहेगा फिर भी अगर बात की जाए तो आपको अटेंट की लिए भी पूछ रहेते हैं कि इतने नहीं तो मैं बोलना चाहूंगा सबसे बात पहले ब लेकिन इंटेलिजेंस में अगर आप 20 नमबर तक 20 से 25 नमबर का अगर आप कर देते तो बहुत बैटर है बात की जाए टेक्निकल की टेक्निकल में कोशिश कीजिएगा 65-70 कॉश्चन आपके सही होने चाहिए इसी साफ से अटेम्ट लिए टोटल 130 के एप एपरोक्स अगर आप टच कर रहे हो तो आपके लिए very good score है बात की जाए category wise की तो सब category के लिए मैं 100 कॉश्चन के लिए बोलूगा कि 100 कॉश्चन अगर सही सही अटेम्ट हो रहे हैं तो आप रिस्क नहीं लीजिएगा और कुछ आगर आपको डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं और क सब्सक्राइब कर दीजेगा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ जादा से जादा थैंक यू